Hello everyone, welcome back your medical channel MI medicine info. दोस्तों आज एक आपके बीच नया टॉपिक लेकर आया हूँ, Clavam 625 Tablet की बात करेंगे। बात करेंगे इसके डोज क्या है, एडल्ट में इसके डोज क्या होते हैं, इसके क्या साइड इफेक्ट है और इसके क्या कॉन्ट्राइंडिकेशन यानी किनको देना चाहिए किनको नहीं देना चाहिए, मैकेनिज्म क्या है, यानी शरीर पे जाकर किस तरह ये काम करती है। तो ओवरऑल इसकी सारी बातें करेंगे, सारी चीजें डिस्कस करेंगे। वीडियो को लास्ट तक बने रहिए। आप वीडियो को पूरा नहीं देखते और वीडियो चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते तो आप इस तरह की नोटिफिकेशन पाने के लिए, इस तरह की Medical Knowledge के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो को लाइक और शेयर भी कर सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं Clavam 625 Tablet की। It is a type of antibiotic class medicine. यह है एक Antibiotic क्लास की दवाई है। Clavam 625 जो है वो एक Antibiotic Tablet है। It has two type of drug salt. इसमें दो प्रकार के कंपोजिशन पाए जाते हैं, दो प्रकार के इसके अंदर साल्ट होते हैं। होता है Amoxicillin 500 mg, Amoxicillin होता है इसमें 500 mg और Potassium Clavulanate होता है 125 mg। Total मिलाकर के 625 mg की एक टैबलेट होती है और एक Antibiotic है। आगे बात करेंगे हम इसके मैकेनिज्म की, यानी ये अपने शरीर पे जाकर के काम कैसे करती है। It is a amino penicillin class drug. एक अमीनो पेनिसिलिन क्लास की एक दवाई है। जब भी हम किसी भी टैबलेट, किसी Medicine, किसी भी दवाई की हम बात करते हैं तो सबसे पहले चेक करते हैं ये टैबलेट या ये Medicine की कौन सी क्लास की ड्रग है। तो ये अमीनो पेनिसिलिन क्लास की एक ड्रग है। Amoxicillin और Potassium Clavulanate का जो कॉम्पोजिशन है, जिसको बोलते हैं Moxikind के नाम से भी मार्केट में मिल जाती है, Clavam 625 के नाम से मिल जाती है, क्योंकि सभी कंपनियां अपने ब्रांड नेम अलग-अलग रखते हैं। हमें कॉम्पोजिशन पे ध्यान देना है, साल्ट पे ध्यान देना है, इसके अंदर कॉम्पोजिशन क्या है। चलिए आगे बढ़ते हैं। It is antibiotic block the action of transpeptidase enzyme. यह Antibiotic ट्रांसपेप्टिडेज की क्रिया को रोक देता है। तो ये ट्रांसपेप्टिडेज की क्रिया को रोक करके शरीर पर काम करता है। Due to this reason stop और formation of cell wall bacteria and bacteria die. इस वजह से जीवाणु की कोशिका भित्ति नहीं बन पाती और वह मर जाता है। यानी जीवाणु की जो एक कोशिका होती है, एक लेयर होती है, उसको बनने से रोकता है, इस वजह से जीवाणु मर जाता है। तो इसका मैकेनिज्म ये है, ये Antibiotic है और ये शरीर पे इस तरह से जाके काम करती है, जीवाणु की कोशिका यानी उसकी भित्ति को नहीं बनने देती और जिससे क्या होता है कि बैक्टीरिया किल हो जाता है। देखिए Antibiotic जो है वो कभी भी बैक्टीरिया को किल नहीं करती। Antibiotic सिर्फ उस प्रक्रिया को रोक देती है जिससे क्या होता है बैक्टीरिया खुद से किल हो जाता है। तो इस तरह से Antibiotic काम करता है और इसका मैकेनिज्म इस तरह से है। आगे हम इसकी बात करेंगे इसके यूज कहां कहां पर हो सकते हैं। तो ईयर इन्फेक्शन, अगर किसी व्यक्ति या किसी महिला किसी के भी ईयर में अगर इन्फेक्शन हो गया तो Antibiotic का 625 Clavam 625 का इस्तेमाल कर सकते हैं, इसको दिया जा सकता है। टीथ इन्फेक्शन यानी दांत में किसी तरह का इन्फेक्शन है तो आप इसको दे सकते हैं पेशेंट को। थ्रोट इन्फेक्शन, गले में किसी तरह का इन्फेक्शन है तो दे सकते हैं। स्किन इन्फेक्शन, त्वचा का किसी तरह का संक्रमण में उसमें भी चलाई जा सकती है। रेस्पिरेटरी ट्रैक इन्फेक्शन यानी लंग्स का इन्फेक्शन है, छाती का इन्फेक्शन है, रेस्पिरेटरी ट्रैक में किसी तरह का इन्फेक्शन है तो उसमें भी इसको दिया जा सकता है। टाइफाइड, टाइफाइड में सबसे ज्यादा चलती है 625 अगर टाइफाइड फीवर है तो उसमें भी दी जा सकती है। यूरिन इन्फेक्शन, पेशाब में, मूत्र मार्ग में किसी तरह का इन्फेक्शन हुआ है तो उसमें भी ये दी जा सकती है। तो ये इसके यूज है। इस इतनी सारी जो इसमें मैंने आपको बताया, ear infection, teeth infection, respiratory tract infection, तो इन सब में इसको चलाया जा सकता है। अब इसकी बात करेंगे कि एडल्ट व्यक्ति में जिसका वजन 50 किलोग्राम है और एक एडल्ट व्यक्ति है तो उसमें इसकी डोज क्या हो सकती है। देखिए 625 mg की ये टैबलेट होती है और दिन में दो बार इसको दिया जा सकता है, सुबह और शाम। यदि सामान्य संक्रमण है तो तीन दिन तक इसको दिया जा सकता है, और सामान्य नहीं है, अगर ज्यादा थोड़ा ज्यादा इन्फेक्शन है, संक्रमण है, तो पांच दिन तक भी कंटिन्यू रखा जाता है। देखिए पेशेंट है उसको ऐसे नहीं दिया जाता कि पांच दिन की टैबलेट दी और आने के बाद उसको कि आपको दिखाना है, ऐसा नहीं होता। तीन दिन के लिए प्रिस्क्रिप्शन दिया जाता है, तीन दिन तक Antibiotic दी जाती है। अगर संक्रमण ठीक हो जाता है तो टैबलेट को वहीं पर रोक दिया जाता है, और अगर प्रॉब्लम्स ज्यादा आती है, इन्फेक्शन ज्यादा है, तो दो दिन और खिला दिया जाता है। तो इस तरह से Antibiotic को प्रिस्क्राइब किया जाता है, पेशेंट को दिया जाता है। आगे हम इसकी बात करेंगे कि टैबलेट का यूज करने के बाद किस तरह के बॉडी पे साइड इफेक्ट देखे जा सकते हैं। तो डायरिया लग सकता है, यानी दस्त हो सकता है, स्टूल पतला हो सकता है पेशेंट का, ब्लैक टंग, जुबान जो होती है जीभ वो काली पड़ सकती है, नोजिया <clears throat> जी घबराना, वोमिटिंग उल्टी होना। और इसमें एक चीज और ऐड करना चाहता हूं मैं साथ में, इसमें क्या होता है कि डिजीनेस भी हो सकता है, इसको खा करके ड्राइविंग नहीं करनी चाहिए। इवन कोई भी अगर आप टैबलेट Medicine खा रहे हैं तो उसके बाद ड्राइविंग को अवॉइड करना चाहिए, क्योंकि सडेशन आ सकता है। तो इस तरह के इसके साइड इफेक्ट हो सकते हैं। अब इसमें कॉन्ट्राइंडिकेशन की बात करेंगे, कॉन्ट्राइंडिकेशन यानी किन पेशेंट को नहीं देना है इस टैबलेट को। तो ड्रग एलर्जी, अगर किसी को Amoxicillin Potassium Clavulanate से एलर्जी है तो उसको नहीं देना है, ये नॉर्मल सी बात है। रेनल डिजीज, किडनी की किसी तरह की डिजीज है, किडनी की बीमारी है तो उसमें नहीं देना है। लीवर का किसी तरह का कोई डिजीज है, लीवर की पेशेंट को प्रॉब्लम चल रही है तो तभी भी नहीं देना है। हाइपर सेंसिटिविटी, अगर किसी भी ड्रग को लेने के बाद हाइपर सेंसिटिविटी होती है किसी पेशेंट को तो उसमें भी ये नहीं देना है। तो ये थी Clavam 625। तो इसके अंदर मैंने आपको बताया Amoxicillin और Potassium Clavulanate एसिड इसके अंदर कंपोजिशन होता है, उसके यूज कैसे होते हैं, किन किन बीमारियों में उसको दिया जा सकता है, साइड इफेक्ट इसके क्या हो सकते हैं, डोज इसके क्या हो सकती है, कॉन्ट्रा इंडिकेशन इसके क्या है, किन पेशेंट को नहीं दिए जाना चाहिए। I hope आपको समझ में आ गया होगा। वीडियो अगर हमारी आपको पसंद आती है तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, comment बॉक्स में आकर के बताइएगा किस तरह की आपकी कोई क्यूरी है, क्वेश्चन है, हम आपको comment बॉक्स में आकर के जवाब देंगे। अगर आपको किसी तरह का क्वेश्चन है तो आप comment बॉक्स में आकर के पूछ सकते हैं। और इसी तरह की वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि कोई भी अगर न्यू अपडेट आती है तो उस तरह की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई इंफॉर्मेशन के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।